We have talked about direct observation, यानी हम ये कह रहे हैं कि जब आप इनफॉर्मल असेसमेंट करते हैं तो आप बच्चों को मुसलसल ऑब्जर्व करते हैं। Direct observation is the most basic of all information techniques. It requires active participation on the teacher's part during daily classroom routines when children are engaged in classroom activities. बच्चे जब काम कर रहे होते हैं रोज़मर्रा का, तो हम उनको मुसलसल ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं कौन है और क्या कर रहा है, किस तरह से बिहेव कर रहा है, कितनी तेज़ी से काम ख़त्म करता है। Young children have often not mastered the language or behaviors required to perform adequately in a structured test situation. अब ये हम क्यों ऑब्जर्व कर रहे हैं? इसलिए कि अक्सर बच्चे लैंग्वेज में मास्टर नहीं होते, अभी तो वो सीख रहे हैं ना, थोड़ी सी वोकैबुलरी है उनकी, तो वो टेस्ट की लैंग्वेज को समझ नहीं पाते और उस वक्त वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, तो हमें ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत पेश आती है। और जब हम खुद देख रहे होते हैं चीज़ों को तो उसको हम Direct Observation कहते हैं। इसकी कई शक्लें हैं, जिनमें से एनेक्डोटल रिकॉर्ड जैसे brief narrative descriptions of specific events used for understanding behavior when there is no other means to evaluate directly. तो ये ऐसा है कि आप कोई भी चीज़ हो रही है, फ़र्ज़ करें आपने कोई एक्टिविटी दे दी है या बच्चे कहीं परफॉर्म कर रहे हैं, कोई बज़्म अदब है, कोई छोटी सी एक्टिविटी जिसमें बच्चों ने कुछ बताना है, कुछ करना है, कुछ करके दिखाना है, अब वो सारा लिखते चले जाते हैं। Result of direct observation of behavior and recording should be include the description of a single event, include contextual and superlative information. देखिए, हम ये ये करेंगे, जब किसी को ऑब्जर्व करेंगे, एक इवेंट में एक बच्चे को हम ऑब्जर्व कर रहे होंगे और वो सारी चीज़ें हम डिस्क्राइब करेंगे और हम तफसील से बताएंगे कि इसने इस तरह में कैसे, इस अरसे में कैसे परफॉर्म किया और किस तरह के बिहेवियर्स को उसने शो किया। एक से ज़्यादा बच्चों को देख रहे होंगे तो हमें समझ नहीं आएगी, हम किसी एक पर तवज्जो बरकरार नहीं रख पाएंगे। अब ये जो चार बड़ी किस्में हैं ऑब्जर्वेशन की, जिनमें से एक एनेक्डोटल रिकॉर्ड जो अभी हमने कहा, यानी एक पूरी स्टोरी जो आप लिखते चले जाते हैं। Then is running record, which is more detailed and represents a sequence of behaviors rather than the description of a single incident. तो इसमें एक इंसिडेंट हमने नहीं बताना, जैसे हमने पीछे एनेक्डोटल में बताया, बल्कि हम साथ साथ जो जो जैसे जैसे होता जाएगा हम उस बच्चे की ऑब्जर्वेशन को लिखते चले जाएंगे कि अब उसने क्या किया, कैसे किया, कैसे डील कर रहा है, कैसे लिख पढ़ रहा है, कैसे टीचर के साथ बात कर रहा है। तो ये रनिंग रिकॉर्ड है। Then time sampling is used when there is interest in determining the frequency of a certain behavior. अच्छा, ये देखना है कि बच्चा कितनी दफ़ा अपनी क्लास से उठता है, ये देखना है कि टीचर से उसने कितनी दफ़ा सवाल पूछा है, ये देखना है कि कितनी दफ़ा वो रिस्पॉन्ड कर रहा है, या जब वो पेंसिल से लिख रहा था तो कितनी जगह दफ़ा पेंसिल छोड़ के उसने दूसरी तरफ तवज्जो की, डिस्ट्रैक्ट कितनी दफ़ा हुआ।
तो हर किसी एक चीज़ को देख के हम ये देखना चाहते हैं कि कितनी दफ़ा वाक़या हुई। इसको हम क्या कहते हैं? टाइम सैम्पलिंग कहते हैं। इसके लिए हम यानी कितनी दफ़ा, दूसरे लफ्ज़ों में फ्रीक्वेंसी को नोट करते चले जाते हैं। Then event sampling is used when a context is the main point of interest and behaviors are observed during a specified event instead of time period. यानी अब ये नहीं देखना कि कितने टाइम में कितनी दफ़ा किया है, बल्कि ये देखना है कि अच्छा एक ख़ास इवेंट है, उसमें बच्चा किस तरह से बिहेव कर रहा है। देखिए, हमें ये देखना होता है नॉर्मली बच्चे पार्टिसिपेट कैसे कर रहे हैं, जब उनको एक्टिविटी दी जाती है तो वो कितने तवज्जो से उसमें इन्वॉल्व होते हैं, फिर उनके पीयर्स के साथ उनका जो डायलॉग चल रहा होता है, डिस्कशन चल रही है, बातचीत चल रही है, किस तरह की है, वो डरे हुए तो नहीं, सहमे हुए तो नहीं, टीचर से सवाल पूछ रहे हैं कि नहीं, जो काम दिया जा रहा है उसको कितनी देर में मुकम्मल कर रहे हैं। तो आप कोई ऐसा इवेंट एक जो है वो आ, मतलब फिक्स कर लेते हैं और फिर उसके अंदर जो जो बच्चा कर रहा होगा वो सारा आप लिखते चले जाते हैं। इस तरह से हमें ये पता चल जाता है कि किसी ख़ास मौके पे, किसी ख़ास इवेंट में बच्चा किस किस तरह से बिहेव करता है, तो हमारे पास एक पूरी डिटेल आ जाती है। तो हमने आपसे ये कहा कि ऑब्जर्वेशन हम कई तरह से कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमारा जो उस्ताद है उसको मुसलसल अटेंटिव रहना पड़ता है और चीज़ों को राइट डाउन करना पड़ता है, जॉट डाउन करना पड़ता है।